हेलो एवरिबन मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे मैं काजिल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपनी चैनल प्यूबिलडीजे में जैसा कि हमें पता है कि 2022 हम लोगों के लिए बहुत सारे नए अवसर लेके आ रहा है जिन में से एक हम लोगों के सामने अब रीट परिक्षा भी है जो कि 2022 में यहाँ पर कंड़क्ट करने के और लेके हम लोगों के सामने एक बहुत बड़ी अपडेट हमारे सामने आई है जिसके अंदर हम लोगों को यह बताया गया है कि REIT परिक्षा के लिए यहाँ पे 20,000 तक पोस्ट निकाली जाएगी और यहाँ पे हम लोगों को एक्जाम तिथी भी पता चल गई है कि यह जो एक्जाम है यहाँ पे 14 या फिर 15 में तक कंड़क्ट हो जाएगा तो देखे रीट परिक्षा जो है अगर यह इस देट में कंड़क्ट होता है तो आप लोगों को अपनी तियारी करनी शुरू कर देनी चीए क्योंकि रीट परिक्षा एक ऐसी परिक्षा है जिसके माध्यम से आप लोगों की राजिस्थान में यहाँ पे डायरेक्ट जो है न नहीं भी है तब ही भी आप रीट परिक्षा में अपेर हो सकते हैं और साते साथ रीट परिक्षा में अपेर होनी के लिए आपकी क्या योगिता होनी चीए जरह इसको भी देख लेते हैं तो देखिए यह जो रीट परिक्षा है यह दो अलगलग स्थर में कंड़क्ट चीए और BSTC का certificate यह एक certificate course होता है जो कि 2 साल का होता है यह आपके पास होना चीए और अगर हम देखें यह जो लेवल बन है यह आपके धाय घंटे के परिक्षा होती है जो कि offline mode पर होती है और इसमें 150 question यहां पर पूछे जाते हैं यानि कि 150 question को करने के लिए 150 minute हमें दिये जा साथे साथ अगर हम level 2 के बात करें जो कि junior level के लिए conduct होता है इसके लिए आपकी योगजिता क्या होने चीए आपके पास graduation होना चीए जिस भी subject से आपने graduation किया है साथे साथ आपको यहां पर जो B.A.D. है यानि कि जो bachelor of education जो कि हमारा दो वर्ष का होता है यह आपके पास होन चीए और जैसे कि मैंने कहा level 1 आपका 150 अंको का होता है level 2 भी आपका 150 अंको का होता है यह भी आपकी धाय गहंते की परिक्षा है अब आप लोगों के दिमाग में बहुत बड़ा doubt है कि राजिस्थान से जो बच्चे पास आउट होते हैं वो तो आपका read परिक्षा दे सकते बट ऐसे candidate जो की राजिस्थान से बाहर के हैं other state के हैं और वो इच्छुक है कि इस परिक्षा में बैठें और राजिस्थान में यहाँ पर इस teacher भरती को पास करके यहाँ पर job लें तो क्या other state के candidate यहाँ पर eligible होते हैं योग्य होते हैं तो बिलकुल यहाँ पर eligibility दे जाती है पर देखे प्रेफरेंस तो आपको जैसे की पता है कि last में जब final merit बनेगी तो प्रेफरेंस के मामले में जो राजिस्थान के जो candidate होंगे उनको थोड़ी प्रेफरेंस जादर मिलेगी बट कहीं न कहीं अगर आप अच्छे candidate हैं यानि कि बहुत अच्छा score किया है और अगर अधर स्टेट से हैं तो भी आप यहां पर जॉब ले सकते हैं इसके अलावा हम लोगों को यह जो नई update मिली है इसमें यहां पर बता रखा है कि जो विशेश शिक्षक होते हैं यानि कि special education से जो teacher होते हैं यहां पर special educator होते हैं इनके लिए भी हां पर प्रावधान किया और में में इस परिक्षा को कंडक्ट करने की बात की जा रही है तो समय भी हमारे पास थोड़ा कम है अगर इसी डेट में यह परिक्षा होती है और अगर थोड़ा किसकती भी है तो भी आप मान के चलिए कि 2022 में तो रीट की परिक्षा होगी होगी तो देखिए एक अच्छ वीडियो में अगली टॉपिक के साथ बाई बाई टेक केर।